तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, ब्याने के बाद गाय भैंस दूध पूरा नहीं देती है तो वो दूध को पूरा आपने कैसे करना है, कैसे बढ़ाना है। और इसी संदर्भ में ये एक ब्रजेश माथुर भाई का कमेंट भी आया है, लिखा है, शीशपाल जी नमस्कार, आपके द्वारा बताए तरीके से मैंने मिनरल मिक्सचर बनाया और अपनी गायों को खिला रहा हूँ, बहुत फ़ायदा हुआ। मेरी गाय आठ महीने से रिपीट हो रही थी, वो प्रेग्नेंट हो गई। आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आप इसी तरह से अच्छी जानकारी देते रहे जिससे सभी लोगों का फ़ायदा होता रहे। तो भाई यहाँ एक बात मैं आपको ये बता दूं कि जो आपकी गाय भैंस प्रेग्नेंट नहीं हो रही है या बार बार रिपीट कर रही हैं तो उनको किसी भी अच्छी कंपनी का मिनरल मिक्सचर ज़रूर दे। या तो मैंने बहुत सारे वीडियो इस टॉपिक पर बना रखी हैं कि आप घर पर अच्छी क्वालिटी का मिनरल मिक्सचर कैसे बना सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये जो गाय भैंसें बार बार रिपीट होती रहती है ना, वो किसी न किसी मिनरल की कमी के कारण होता है। तो आप अच्छी क्वालिटी का मिनरल मिक्सचर उसको देते रहेंगे तो वो समस्या ख़त्म हो जाएगी और आपकी गाय भैंसें समय पर गाभिन हो जाएंगी। तो दोस्तों आगे ब्रजेश माथुर भाई ने लिखा है, मेरी दूसरी गाय की डिलीवरी अभी पाँच जुलाई को हुई है, बाकी सब कुछ ठीक है, लेकिन वो जितना खींच दे रही थी दूध भी उतना ही दे रही है, यानी कि दूध बढ़ा नहीं है, दूध कम दे रही है। आज उसको डिलीवरी हुए तेरह दिन हो गए हैं, कृपया कुछ इलाज हो तो बताएं। अगर व्हाट्सएप पर बता सकते हैं तो बड़ी मेहरबानी होगी। ब्रजेश माथुर, गुना, मध्य प्रदेश से। मेरा मोबाइल नंबर तिरानवे चालीस सैंतालीस जीरो नौ सात नौ। धन्यवाद। तो दोस्तों यहाँ मैं आपको भी एक बात कहना चाहूँगा, अगर आपको भी मेरे बताए तरीके से फ़ायदा होता है तो जैसे ब्रजेश भाई ने ये कमेंट लिखकर बताया है उसी तरह आप भी बताएं तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि दोस्तों इससे जो और दूसरे भाई वीडियो देख रहे हैं उनको भी, वो भी मोटिवेट होंगे और वो भी हमारी वीडियो से अपने पशुपालन में फ़ायदा ले सकते हैं। तो दोस्तों आगे बात आती है कि ब्याने के बाद कुछ गाय भैंसे जो है वो दूध बढ़ाती नहीं है, दूध उनका कम रहता है, या तो जो उन्होंने पहले ब्यात में जितना दूध दिया है उससे इस ब्यात में मात्रा दूध की बहुत कम होती है, या तो अब की बार ब्याई है और बॉडी वेट वगैरह से बॉडी की जो कंडीशन है गाय भैंस की उसके हिसाब से लग रही है भाई पंद्रह बीस किलो दूध देगी, लेकिन वो आठ नौ दस पर ही अटकी हुई है। तो उनके लिए ये वीडियो है। ऐसी जो गाय भैंसे हैं जो ब्याने के बाद पूरा दूध नहीं देती है, उनका दूध कैसे बढ़ाना है तो बहुत ही आसान तरीका है, आप आसानी से बढ़ा सकते हैं, क्योंकि शीशपाल मलिक है तो don't worry, tension नहीं लेने का, पशुओं की हर समस्या हर बीमारी का इलाज अपने पास है। तो ये कुछ दो तीन चीज़ें हैं जो आपने पंसारी के पास आसानी से मिल जाएगी, वो ख़रीद कर वहाँ से अपने पशु को खिला दीजिए। जो पशु दूध नहीं बढ़ाते ब्याने के बाद वो आसानी से बढ़ा लेंगे। तो ये इस संबंध में पूरी कंप्लीट जानकारी आज आपको इस वीडियो में दूंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शीशपाल मलिक और आप देख रहे हैं आप सबका पसंदीदा YouTube channel today farming zone. तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का। और दोस्तों डेयरी फार्मिंग व पशुपालन की रोजाना की ताज़ा जानकारी भरी वीडियो देखते रहने के लिए जिन मेरे भाइयों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट कर लें।
ਨਮਸਕਾਰ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਦਾ ਚੈਨਲ ਕੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੀਏ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਾਂ ਹੌਸਲਾ ਵਧਾਈ ਕਰੀਏ। ਸਰਸਵਤੀ ਡੇਅਰੀ ਫਾਰਮ ਤੋਂ ਪਵਿੱਤਰ ਤੇ ਲੰਬੜਦਾਰ ਅਸੀਂ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ।
और दोस्तों अगर आप फेसबुक पर हमारी ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक को फॉलो कर लीजिए, साथ ही हमारे Facebook page today farming zone को भी फॉलो कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में बताया कि कुछ गाय भैंसें ऐसी होती है जो ब्याने के बाद पूरा दूध नहीं देती है, तो उनका दूध आपने पूरा कैसे करना है, कैसे बढ़ाना है, पूरे से भी ज़्यादा कैसे लेना है, वो जानकारी इस वीडियो में दूंगा, वो तरीका बताऊंगा। तो उस तो वो तो मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन उससे पहले कुछ फॉर्मेलिटी है, कुछ ज़रूरी बातें हैं जो आपने सभी ने करनी ज़रूरी होती है। वो ये होती है कि दोस्तों जब भी आपकी गाय भैंस ब्याती है, बच्चा देती है, तो उसके दो तीन दिन बाद ही आपने उसको 100 ग्राम कैल्शियम या 100 एम एल कैल्शियम पिलाने वाली है तो वो ज़रूर देनी है। और 50 ग्राम मिनरल मिक्सचर किसी भी अच्छी कंपनी का वो ज़रूर देना है। दूसरी बात दोस्तों, आपकी गाय भैंस ब्याने के 20-21 दिन बाद आपने उसकी डीवार्मिंग ज़रूर करनी है, उसके पेट के कीड़ों की सफाई ज़रूर करनी है। और डीवार्मिंग के बाद 10 दिन तक कोई भी अच्छी कंपनी का लीवर टॉनिक उसे ज़रूर देना है। तो ये दो तीन बातें हैं जो आपने ज़रूर ध्यान रखनी है। तो दोस्तों अब आते हैं उस पॉइंट पर कि जो गाय भैंसे ब्याने के बाद पूरा दूध नहीं देती है, उनका दूध आपने पूरा कैसे करना है। तो तीन चीज़ें हैं, ये आपने पंसारी के पास से ख़रीद कर लेकर आनी है, आसानी से मिल जाएंगी। तो इनमें पहली है, आपने 250 ग्राम एक पाव सूखे आंवला खरीद कर लेकर आने हैं। दूसरी चीज़ दोस्तों, आपने सौंफ देखी होगी, नहीं देखी तो क्योंकि बहुत सारे भाइयों के कमेंट्स आते रहते हैं कि सौंफ कैसी होती है, मैं उनको वीडियो में चित्र भी दिखाता हूँ, फ़ोटो भी दिखाता हूँ सौंफ कैसी होती है, आप इस वीडियो में भी देख सकते हैं। ये पहली पहचान मैं बताऊं तो भाई ये जो जीरा आपने देखा होगा, जीरा सफ़ेद रंग का होता है, लेकिन ये थोड़ी सी हरे रंग की होती है और जीरे से कम से कम 3 या 4 गुना मोटी होती है।
देखने में जीरे जैसी ही होती है। दूसरी इसकी पहचान ये बता सकता हूँ भाई, जैसे आपने कभी किसी होटल में या ढाबे वगैरह पे खाना खाया होगा तो खाने के बाद होटल में चीनी के साथ ये सौंफ को खाते हैं, तो ये दो ही पहचान मुझे पता है, बाकी ये तीसरा फ़ोटो आप देख सकते हैं। चौथा ये कि आप भाई इंटरनेट पर सौंफ लिखिए, हिंदी में लिख लीजिए या अंग्रेजी में, तो बहुत सारे चित्र आपके सामने आ जाएंगे। और पांचवा ये है कि आप किसी भी पंसारी के पास जाके बोल दीजिए मुझे सौंफ चाहिए, तो वो आपको दे देगा, आपने पहचान की भी ज़रूरत नहीं, वो अपने आप दे देगा। तो ये 500 ग्राम यानी कि आधा किलो आपने सौंफ लेनी है। और तीसरी चीज़ है सतावर पीले रंग की, ये भी आपने आधा किलो लेनी है। ये कुछ जड़ियाँ होती हैं। यहाँ मैं आपको बता दूं दोस्तों कि सतावर दो रंग की होती है, एक सफ़ेद रंग की, एक पीले रंग की। तो जो सफ़ेद रंग की है वो हमने नहीं लेनी है, वो किसी काम की नहीं है। जो पीले रंग की सतावर होती है वो हमने लेनी है, आधा किलो लेनी है। दोस्तों अब ये आपने खिलाना कैसे है, जो आपने 250 ग्राम सूखे आंवले लिए उनको कूटकर बारीक पाउडर बनाकर रख लीजिए एक सूखे बर्तन में। इसी तरह जो आपने आधा किलो सौंफ ली है उसको भी कूट कर बारीक पाउडर बनाकर एक सूखे बर्तन में रख लीजिए। तीसरी जो सतावर आपने ली है उसको भी कूट कर बारीक पाउडर बनाकर एक सूखे डिब्बे में रख लीजिए। दोस्तों अब ये आपने खिलानी कैसे है, कितने दिन खिलानी है, तो जो सूखा आंवला है 250 ग्राम, उसका आपने रोज़ का 25 ग्राम जो पाउडर बनाया है कूटकर, वो 25 ग्राम जो भी दाना मिश्रण आप अपने पशु को दलिया बाट बंटा खिला रहे हैं उसमें मिला के देना है, रोज़ का 25 ग्राम लगातार 8 से 10 दिन। दूसरी जो सौंफ ली है आपने आधा किलो और उसको कूटकर बारीक पाउडर बना लिया है, तो उसमें से आपने रोज़ की 50 ग्राम यानी कि जो सूखा आंवला था वो 25 ग्राम था, ये उससे डबल है, तो ये रोज़ की आपने 50 ग्राम अपने पशु को ये भी दाना मिश्रण में मिलाकर देनी है, ये भी 8 से 10 दिन आपने देनी है। तीसरी चीज़ पीले रंग की सतावर को भी आपने कूट कर पाउडर बनाकर रख लिया, वो भी आपने 50 ग्राम रोज़ की देनी है, दाना मिश्रण दलिए बाट बंटा में ही मिला के देनी है और 8 से 10 दिन लगातार देनी है। तो अच्छा रिजल्ट आए तो आप इसे 15 दिन तक भी बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों बस ये तीन चीज़ें हैं, ये खिलाकर आप जो आपकी गाय भैंस ब्याने के बाद पूरा दूध नहीं दे रही है उससे पूरा दूध पूरे से भी ज़्यादा ले सकते हैं। तो आगे आप पशुओं की कौन सी समस्या पर, कौन सी बीमारी पर वीडियो चाहते हैं उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। जिस भी पशुओं की समस्या पर या बीमारी पर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे उसी पर अगली वीडियो बना दूंगा, उसकी पूरी जानकारी दूंगा, उसका पूरा 100% इलाज बताऊंगा। तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट करते जाइए। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, जल्दी मिलते हैं एक और नई वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।